नमस्कार गुट्टी की पोठली यूट्यूब में आपका हार्तिक स्वागत है इसमें आप देख रहे हैं यूट्यूब पर गुट्टी की पोठली आज मैं आपके लिए दो रंग की डोरी का डिजाइन लेकर आई हूँ डोरी दिखने में जितनी सुंदर है बनानी में उतनी ही आसान है यह इस डोरी को मैंने क्रोशी से बनाया है अगर आपको क्रोशी में केवल छेन बनानी आती हो तो भी आप इस डोरी को बना सकते हो इस डोरी का प्रियोग आप बच्चों की स्वेटर में, कैप में, शूस में कहीं भी कर सकते हो तो आएए अब हम डोरी बनानी शुरू करते हैं डोरी बनाने के लिए सबसे पहले हम किसी भी दो रंग की उनको हम इस तरके से पहले एक सिम्पल सी नौट लगा लेंगे और इस तरह की नौट लगानी हम सब ही को आती है और क्रोशिया, इसमें मैंने जो क्रोशिया लगाया है टिटोनी का क्रोशिया है, नो नमबर का क्रोशिया आप अपनी उनके अनुसार मोटा और पतला भी लगा सकते हैं पहले इस हाथ से इस थागे को पकड़ेंगे और इस उनको पहले यहां से टाइट कर लेंगे थोड़ा सा धागा छोड़कर अब इन तोनो धागों के पीछ में से हम एक अपनी अंगुली और एक अंगुठा ऐसे हमारे डोरी बनाने के ये है ये धागा इस हाथ में और ये हमारे दो धागे इस तरीके से यहां से मैंने नीचे से पक्का पकड़ा हुआ है और पहले हमारा अंगली और अंगुठा नीचे है और फिर हम इसको ऐसे उपर करतेंगे और इस धाके को अब हम इसी उल्टे हाथ में पकर लेंगे अब हम डोरी बनाने शुरू करेंगे उल्टे हाथ के अंगुठी को थोड़ा सा अपनी साइड खींच लेंगे और यहां से एक चीन बना लेंगे फिर से और यह एक हमने चीन बना लेंगे एक चीन बना लेंगे एक बार ऐसे अंगुठा अपनी साइड कर लेंगे और एक बार ऐसे ले जातके हुए अपना यहां पर एक चीन बना लेंगे इसमें अगर हम देखते हैं तो चार स्टेप में हमारी डोरी बिलकुँ कम्प्लीट हो जाती है एक, दो, तीन, और चार एक, दो, तीन, और चार बिल्कुल इसी तरहा से बनाते हुए हम अपनी डोरी को जितना मर्ची लंबा कर ले चून सी कलर आपको पसंद हो आप वही कलर लीजिए बस बनाने का तरीका यही है कि हमारे सारे थागे लेफ्ट हैंड साइड में होंगे कि अपनी तरीका यही है अब मैं आपके सामने डोरी थोड़ी सी फास्ट बना कर दिखाऊंगी डोरी बनने शुरू हो गई है और बन कर कितनी सुन्दर लग रही है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें अगर बहुत अच्छा लगा हो और यूस्फु लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें ज अब तक के लिए देखते रहिए गुट्टी की पोटली नमस्कार धन्यवाद